सब्सक्राइब करिए HiFi study चैनल को, बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो अपडेट सबसे पहले पाने के लिए।
Hello friends, welcome back HiFi study changing the way of education. दोस्तों आज की जो हमारी वीडियो होगी ये फर्स्ट चैप्टर की लास्ट क्लास होगी। इससे पहले तीन क्लास आपको प्रोवाइड करा दिया गया है। तीन क्लासों में टोटल आपको 25 या 30 प्रश्न भी सॉल्व कराए गए हैं। तो अगर आप उन्हीं तीन क्लासों को अच्छे से अटेंड कर लिए हैं तो आप अपने बुक के सभी प्रश्नों को सॉल्व कर लोगे। कई हमारे साथी पूछते हैं कि सर आप किस पब्लिकेशन से पढ़ाते हो, तो भाई यहाँ पर कोई पब्लिकेशन ऐसा नहीं कि आपको एक ही पब्लिकेशन से पढ़ाया जा रहा। आपके पास किसी भी पब्लिकेशन की बुक है, आप उसको सॉल्व करिए, आपके सभी प्रश्न लग जाएंगे, ये पक्का है, ठीक है ना। कोई भी पब्लिकेशन हो, क्योंकि पब्लिकेशन से हमें कोई मतलब नहीं है, हमें तो अपने कॉन्सेप्ट से मतलब है। तो भाई जितने भी साथी हैं वो वीडियो को एक बार कर देंगे शेयर, लाइक भी कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य कर लें। तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज की क्लास की। कल से हम लोग अपना नया चैप्टर, नेक्स्ट चैप्टर वर्ग वर्गमूल घन घनमूल डिस्कस करेंगे। तो पहला प्रश्न हमारा है आज की क्लास का कि रूट थ्री की पावर पाँच गुणे नौ की पावर दो बराबर तीन की पावर एन गुणे तीन रूट तीन। इसमें आपको इस एन का मान बताना है, इसमें इस एन का मान बताना है कि इस एन के स्थान पर क्या आएगा, वही आपको बताना है। तो प्रयास करिए, लगाइए क्वेश्चन को, समझिए हम क्या कर सकते हैं इस प्रश्न में, ठीक है ना। रूट थ्री की पावर फाइव और नाइन की पावर टू बराबर है थ्री की power n multiply three root three. इसी के साथ को जो एन है ना, ये एन, इसी की वैल्यू हमको बताना है। बिल्कुल नॉर्मल सा प्रश्न है। अब देखो, समझो बात को, है ना। अगर मैं दोस्तों यहाँ पर लिख दिया रूट ए, मैंने ऐसे लिख दिया रूट ए, तो जब रूट हटाते हैं तो रूट का मतलब क्या होता है भाई? यहाँ पर देखो, यहाँ पर दो होता है कि नहीं होता है? दो होता है, और इसकी पावर कुछ नहीं, मतलब हम एक मान सकते हैं, यानी इसको हम क्या कह सकते हैं, वन बाई टू कह सकते हैं, ए की पावर वन बाई टू। तभी तो ये पीछे वाला यहाँ खिसक के आता है, आगे आ जाता है, तो ये हो जाता है स्क्वायर रूट ए, ऐसा होता है ना। तो बस यही काम आपको इस प्रश्न में करना है और कुछ भी नहीं करना है, छोटा सा काम। अब देखो इस प्रश्न को हम लगाएंगे, ठीक है भाई, समझिए। यहाँ पर जो रूट थ्री है, रूट हटाएंगे तो पाँच के नीचे दो चला जाएगा कि नहीं चला जाएगा, यानी कि तीन की पावर पाँच बटे दो बन जाएगा। ये ये बन जाएगा तीन की पावर पाँच बटे में दो। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है भाई। अब देखो गुणे, अब ये हमारा नौ की पावर दो है, तो हम नौ को क्या कह सकते हैं, थ्री की पावर टू भाई नौ का वर्गमूल क्या होता है? तीन, नौ का वर्गमूल तीन और तीन की पावर कितनी? दो। फिर इसकी होल पावर है, होल पावर कितनी है भाई? दो है और बराबर किसके हैं? थ्री की पावर एन और गुणे। अब यहाँ पर ये लास्ट पॉइंट समझ लीजिए, प्रश्न लगा लोगे भाई, इस हम करड़ी को हटाएंगे तो तीन की पावर कितनी सटाएंगे बताओ? इस करड़ी को हटाएंगे तो तीन की पावर कितनी? एक बटे दो सटाएंगे, यानी ये हो जाएगा हमारा थ्री गुणे थ्री की पावर कितनी? वन बाई में टू हो जाएगा, थ्री की पावर वन बाई में टू हो जाएगा। अब ये जो थ्री हमारा मल्टीप्लाई में है ये आगे चला जाएगा, ये यहाँ पर चला जाएगा, यानी थ्री की पावर कितनी? थ्री बाई टू आ जाएगी। तो हम सीधे यहाँ पर लिख सकते हैं थ्री की पावर कितनी? थ्री बाई टू। भाई देखो समझ में आया ना भाई, देखो हमने करड़ी सटाया तो एक बटे दो सटाया और मैंने तीन को ऊपर भेजा तो गुणे में तीन बटे का दो, तीन की पावर तीन बटे में दो। अब सभी बेस बराबर हैं, देखो बेस बराबर है ना, अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है तो बताऊं, जब बेस बराबर है तो सब कुछ बराबर हो जाएगा, हम एन का मान आसानी से निकाल सकते हैं। यानी ये हमारा हो जाएगा पाँच बटे दो, हमने ऐसे लिख लिया क्योंकि बेस बराबर है, दो दुन्नी कितना हो जाएगा? चार, तो गुणे कितना हो गया भाई मेरा? चार हो गया, गुणे चार हो गया और बराबर इस तरफ क्या बच गया? एन, और प्लस में कितना बच गया? तीन बटे में दो बच गया। अच्छा यहाँ पर मैंने गुणा लगाया है, किसी को कोई दिक्कत है? यहाँ पर मैंने गुणा लगाया, यहाँ पर प्लस लगाया, जी बिल्कुल सर, यहाँ पर गलत हो गया। क्या हो गया? यहाँ पर मल्टीप्लाई नहीं लगेगा दोस्तों, यहाँ पर प्लस लगेगा, क्योंकि गुणा करने पर घातें जुड़ती हैं, घातों का गुणा नहीं होता है, घातें जुड़ेंगी, क्योंकि मल्टीप्लाई का चिन्ह बेस है तो पाँच बटे दो और दो दूनी चार प्लस के चार एन प्लस के थ्री बाई टू। अब हम यहाँ से आंसर अपना निकाल सकते हैं। तो हमारा ये क्या आ गया? फाइव बाई टू और प्लस के फोर बराबर के एन प्लस थ्री बाई टू। मैंने बेसों को छोड़ दिया है क्योंकि सभी बेस बराबर हैं। अब हम क्या करेंगे भाई, हमको इसको प्लस करना तो इसके नीचे बटे एक मानेंगे और मल्टीप्लाई टू से करेंगे तभी तो हर बराबर होंगे भाई, देखो तभी तो हर बराबर होंगे। तो ये हमारा, अब ये हमारा चार दूनी आठ और पाँच, आठ पाँच तेरह, हर बराबर एक हर ले लेंगे, यानी ये हो गया तेरह और बटे में हो गया दो, इधर तीन बटे दो प्लस में, इधर आएगा माइनस में, ये आपको पता है कि प्लस माइनस कब होता है, इधर एन बच गया। अब हर बराबर है तो दस माइनस तीन बटे दो, यानी कि तेरह माइनस तीन बटे में दो, यानी दस बटे में क्या हो जाएगा दो और बराबर के एन, तो दो से काटोगे पाँच बार में, यानी एन की वैल्यू कितनी आएगी फाइव। तो पाँच जिनका भी आ रहा था वो बिल्कुल राइट है, फाइव आपके क्वेश्चन का सही जवाब है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। रूट थ्री हटाया तो एक बटे दो यानी पाँच बटे दो, तीन की पावर दो की पावर दो यानी तीन की पावर चार हो गया, चार यहाँ पर ले आया, तीन की पावर एन और तीन रूट तीन, तो रूट हटाएंगे एक बटे दो, तीन चला जाएगा तो तीन बटे में दो, यानी पाँच आपके प्रश्न का सही जवाब है, नोट कर लीजिए। अगले प्रश्न पे पहुंचेंगे, प्रश्न संख्या नंबर दो पर। प्रश्न संख्या दो पर भाई ये बात बिल्कुल क्लियर है, ओके।
अगला देखते हैं प्रश्न। ये हमारी आज जो होगी इस चैप्टर की लास्ट क्लास होगी, फिर हम लोग आगे फिर डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। पहले एक बार पूरी मैथ को अच्छे से समझ लेंगे, उसके बाद फिर हम आगे तैयारी कर सकते हैं। अगला प्रश्न देखिए, दो नंबर क्या कह रहा है प्रश्न, क्वेश्चन नंबर टू ये कह रहा है भाई चौंसठ की पावर एक बटे में चार, चौंसठ की पावर एक बटे में चार, वन फोर्थ है चौंसठ की पावर, और गुणे सोलह की पावर एक बटे चार, सोलह की पावर कितनी है एक बटे में चार है, एक बटे में चार, सोलह की भी पावर एक बटे में चार। इसको सॉल्व करो और बताओ, इसको सॉल्व करके आपको बताना है कितना आंसर आएगा। चौंसठ की पावर एक बटे चार गुणे सोलह की पावर एक बटे चार, भाई बेस नहीं बराबर, हम बेस बराबर करेंगे क्योंकि हमें पता है ये चौंसठ क्या है, चार चौके सोलह चौके चौंसठ, यानी चार की पावर तीन और इसकी होल पावर कितनी हो जाएगी एक बटे में चार हो जाएगी, गुणे ये चार का स्क्वायर है यानी चार की पावर दो और इसकी होल पावर कितनी हो जाएगी एक बटे में चार हो जाएगी। अब पावरों का आपस में मल्टीप्लाई यानी ये दोस्तों हो जाएगा चार, तीन एक कम तीन, चार की पावर तीन बटे में चार और गुणे ये हो जाएगा आपका दो से दो बार में कट गया एक बटे दो, यानी चार की पावर क्या आ गई एक बटे में दो आ गई, चार की पावर एक बटे में दो। अब बेस बराबर है तो पावरें जुड़ जाएंगी आपस में, यानी चार की पावर क्या आ जाएगी तीन बटे में चार आ जाएगी और प्लस में एक बटे में दो आ जाएगी। इसको दो से मल्टीप्लाई, इसको दो से मल्टीप्लाई, तभी तो हर बराबर होंगे। यानी दोस्तों नेक्स्ट स्टेप होगा हमारा ये चार और ये आ गया दो एक कम दो, तीन दो पाँच, पाँच बटे कितना हो जाएगा चार हो जाएगा। चार की पावर पाँच बटे चार आपके प्रश्न का सही जवाब। चार की पावर पाँच बटे चार आपके प्रश्न का क्या है सही जवाब है, नोट कर लो। चार की पावर पाँच बटे चार आपके प्रश्न का बिल्कुल ही सही जवाब है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या तीन, प्रश्न संख्या तीन। यहाँ तक भाई बातें सबको समझ में आई होंगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी। अभी तक जितनी भी क्लासें हुई अगर आपने समझा है तो आप प्रत्येक प्रश्न को लगा पाओगे। तीन नंबर प्रश्न आपसे कह रहा सत्ताईस की पावर टू एक्स माइनस के वन, सत्ताईस की पावर टू एक्स माइनस के वन इज इक्वल टू दो सौ तैंतालीस की पावर तीन, दो सौ तैंतालीस की पावर तीन। इस प्रश्न को लगाओ, इस प्रश्न को लगाओ जल्दी से और आंसर बताओ कितना आएगा। इस प्रश्न को देखिए, ऐसे प्रश्नों में सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने बेस बराबर करने हैं। यहाँ सत्ताईस है और यहाँ है दो सौ तैंतालीस, आप बेस इनके बराबर कर लीजिए। ऐसी कोई नंबर लीजिए जिसका उसी से मल्टीप्लाई कराएं, यानी उसकी कुछ घात आए तो सत्ताईस और उसकी कुछ घात आए तो दो सौ तैंतालीस होना चाहिए। ये दोनों कॉन्सेप्ट मैंने आपको कल बताया था।
27 को हम क्या कह सकते हैं, अगर नहीं समझ में आया तो समझिए। 27 को हम 3 से काट लेंगे, यानी 3 से 9 बार में जाएगा और 9 3 से 3 बार में जाएगा, फिर 3 से 1 बार में, यानी 27 को मैं 3 की पावर 3 कह सकता हूँ। तो बस ठीक है, मैंने 27 को 3 की पावर 3 और इसकी होल पावर कितनी, टू एक्स माइनस के वन कह दिया। भाई बात क्लियर हो गई यहाँ तक कि। अब देखो, अब हमको 243 पता करना है, तो 243 को भी हम 3 से डिवाइड करके देखेंगे क्योंकि हमें बेस बराबर करने हैं ना। तो 3 से काटेंगे, 3 से 8 बार में, 3 से 1 बार में, और 3 से काटेंगे 2 और 7 27 बार में, 3 से काटेंगे तो ये 9 बार में, ऐसे करके हम 3 से काटते चले जाएंगे तो 3 से 5 बार में जाएगा। 1 2 3 4 5, यानी 243 को मैं 3 की पावर 5 कह सकता हूँ, 3 की पावर 5 और इसकी होल पावर कितनी कह सकता हूँ, 3 कह सकता हूँ। भाई यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है। अब जब बेस बराबर है तो हम अब आसानी से क्वेश्चन को लगा सकते हैं। पावर के ऊपर पावर तो पावरों का मल्टीप्लाई, यानी 3 की पावर तीन दूनी छः एक्स माइनस के तीन एक कम तीन, और बराबर में 3 की पावर कितनी हो जाएगी, पाँच तिया पंद्रह, ये पाँच तिया पंद्रह। अब जब बेस आपके बराबर है तो बेस को काट दीजिए, छोड़ दीजिए, घातें भी बराबर हो जाएंगी, यानी ये छः एक्स बराबर, ये माइनस का तीन उधर जाएगा प्लस में हो जाएगा, तो पंद्रह प्लस के तीन कितना हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। एक्स बराबर का 18 और गुणे में इधर बटे में 6 आ जाएगा, 6 से काटेंगे 3 बार में तो 3 आपके प्रश्न का जवाब आएगा। एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, 3 आएगी, एक्स की वैल्यू 3 आएगी, आपके प्रश्न का बिल्कुल राइट उत्तर x is equal to three. Okay भाई, इसको नोट कर लीजिए। अगले प्रश्न पे पहुंचेंगे। प्रश्न संख्या कौन सी हो जाएगी भाई, वो 4 नंबर, ठीक है भाई, ओके। देखिए आपको इतने प्रश्न करा दिए गए हैं घातांक के, हर चैप्टर में करा दिए जाएंगे कि अगर आप 2-3 पब्लिकेशन की बुक के क्वेश्चन आप स-, एक समय में सॉल्व करने बैठोगे तो उतने क्वेश्चन मिला के आपको इस क्लास के सभी प्रश्न होंगे। भाई तकरीबन मैं आपको 25-30 मान लिया, 30 प्रश्न तो मैंने आपको कराया ही कराया है पहली क्लास को छोड़कर, और 30 प्रश्न आपके एक बुक में तो बिल्कुल भी नहीं मिलने वाले, ज़्यादा से ज़्यादा मिलेंगे तो आपको 7 या 8 प्रश्न मिल जाएंगे। तो प्रश्नों को नोट कर लिया करो। अगला प्रश्न है हमारा, वो है कौन सा भाई, 5 नंबर। 5 नंबर प्रश्न देखते हैं कौन सा है। तो 5 नंबर प्रश्न, सॉरी 4 नंबर प्रश्न हो जाएगा, 4 नंबर। ये प्रश्न कह रहा है भाई पी बाई क्यू की पावर, पी बटे क्यू की पावर कितनी, तो एन माइनस के वन। इस प्रश्न को अच्छे से समझना इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और ये क्यू बाई पी की पावर कितनी हो जाएगी, तो इसकी पावर हो जाएगी भाई एन माइनस के थ्री, एन माइनस के थ्री। तो एन का मान आपको बताना है, एन का मान बताना है, एन का मान फाइंड आउट करना है, एन की वैल्यू।
चलो लगाओ इस प्रश्न को, इस प्रश्न को लगाओ और उत्तर बताओ क्या आएगा भाई, जल्दी से लगाओ। P by Q की पावर n minus one बराबर है Q by P की पावर n minus के थ्री के। अब आप यहाँ पर देखोगे कि सर हम हर नहीं बराबर हैं, बेस बराबर ही नहीं है, और जब बेस बराबर नहीं तो पावरें कैसे आपस में बराबर हो सकती, और जब पावरें बराबर नहीं होंगी तो हम n का मान नहीं निकाल सकते। तो इसका एक फंडा है, देखो कैसे समझिए यहाँ पर, ठीक है ना। हमने आपको शुरुआत में ही बताया था कि सभी फार्मूले आपको साथ में लगा के चलने हैं। तो अगर दोस्तों मैं यहाँ पर a की पावर माइनस के वन लिख दिया, मैंने a की पावर माइनस के वन लिख दिया, तो आप लोग इसको क्या कह सकते हो, a की पावर वन बाई ए की पावर वन भाई a की पावर माइनस वन, तो a की पावर एक बटे a की पावर वन तभी तो होगा। और अगर कोई चीज़ आपकी इस फॉर्म में है, कोई चीज़ इस फॉर्म में है और इसको आप क्या कर सकते हो, निगेटिव बनाने के लिए आप इस फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हो, यानी बटे वन तो हम सभी के नीचे मान सकते हैं, मान सकते हैं कि नहीं मान सकते। तो एक की पावर माइनस वन बटे का एक कब होगा, जब एक बटे ए की पावर माइनस वन, एक की पावर वन होगा, एक बटे ए की पावर वन, इसको हम ए की पावर माइनस वन बटे एक भी तो कह सकते हैं। अगर ये कह सकते हैं तो प्रश्न लग गया। अब इतनी सी बात थी जो आपको सीखनी थी। अब यहाँ पर देखो ये हमारा है p by Q, तो हम इसको एज it is लिख लेंगे, यानी हम इसको लिख लेंगे p by Q की पावर कितनी, तो इसकी पावर n minus के वन बराबर। अब इसकी पावर पॉजिटिव है, हम निगेटिव बनाएंगे तो इसके ऊपर बटे इसके ऊपर क्या करेंगे भाई, देखो हम क्या करेंगे, ये पावर क्या है, पॉजिटिव है, पावर पॉजिटिव, और निगेटिव पावर बनाएंगे तो हम इसको नीचे ऊपर कर सकते हैं, ऊपर का नीचे, क्योंकि ऊपर एक का मतलब क्या होता है, गुणे एक ही तो हो जाएगा, तो उसका कोई मतलब नहीं, यानी ये हो जाएगा p by Q की पावर कितनी, माइनस कितनी, n minus के थ्री। अब पावर माइनस हो गई, हर बराबर हो गई, जब हर बराबर हो गए तो सॉरी बेस बराबर हो गए, बेस आधार बराबर हो गए तो पावरें भी आपस में बराबर हो जाएंगी। तो यानी ये हो जाएगा n minus के वन बराबर के, माइनस है तो ब्रैकेट के अंदर के चिन्ह बदल जाएंगे, माइनस का n और प्लस के क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। अब ये माइनस इधर आएगा प्लस में, तो n plus में n बराबर के ये तीन और प्लस का एक हो गया, यानी ये हो गया टू एन बराबर के कितना, तीन एक चार, तो n बराबर के दो आपके प्रश्न का जवाब। n के स्थान पर क्या आएगा, दो आएगा आपके प्रश्न का राइट आंसर। दो आपके प्रश्न का राइट आंसर है, नोट कर सकते हो, दो राइट आंसर है आपके प्रश्न का, ठीक है भाई।
बात इतनी क्लियर हो गई है। देखो अब अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या पाँच, प्रश्न संख्या पाँच देखिए और लगाइए। देखिए एक बार में हो सकता आपको ना समझ में आए, मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए कि एक बार में आपको नहीं समझ में आता, तो आप दोबारा से वीडियो देख लीजिएगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, आधे घंटे की क्लास है बस। क्वेश्चन नंबर फाइव, ये क्वेश्चन नंबर फाइव दोस्तों हमारा कह रहा है कि x की पावर थ्री की होल पावर टू, x की पावर थ्री और इसकी होल पावर है आपकी टू गुणे x की पावर फोर और भागे कितना है, भागे x की पावर टेन, x की पावर टेन और बराबर x की पावर p। तो p का मान बताओ, p का मान बताओ, p का मान बताओ, इस वाले p का मान बताना है, p का मान बताना है, ठीक है ना। चलो भाई, x की पावर थ्री की पावर टू मल्टीप्लाई x की पावर फोर और डिवाइडेड बाई x की power ten is equal to x की पावर p। तो p का मान आपको बताना है, p का मान आपको बताना है, बेस बराबर है, कुछ नहीं करना है भाई। ये क्वेश्चन का आंसर दोस्तों आप बताओगे, आप बताओगे इस प्रश्न का उत्तर। जब तक आप नहीं बताओगे आगे चीज़ें नहीं दिखाई जाएंगी, आपको आगे की मूवी नहीं दिखाई जाएगी। पहले आप देख लीजिए, जितना कुछ आपने सीखा है वो सब लगा लीजिए और उत्तर बता दीजिए x का मान क्या आएगा। चलिए मैं आपको क्या दे रहा हूँ, मैं आपको ऑप्शन भी दे रहा हूँ। पहला ऑप्शन सुनिए जीरो, दूसरा ऑप्शन सुनिए एक, तीसरा ऑप्शन सुनिए भाई दो, और चौथा ऑप्शन है आपका एन ओ टी, यानी नॉन ऑफ these, इसमें से कोई नहीं। चार में से कौन सा ऑप्शन राइट होगा, जीरो होगा, एक होगा, दो होगा या एन ओ टी होगा। बस P की वैल्यू दोस्तों, P की वैल्यू मैंने पूछा है, मैंने x की वैल्यू पूरे की वैल्यू नहीं पूछा, मैंने P की वैल्यू पूछा। अब चलिए लगाते हैं, ठीक है ना, कई साथी आंसर दे रहे हैं, इस क्वेश्चन को हम लगाते हैं, यानी इस क्वेश्चन को हम लगाएंगे तो ये x की पावर, भाई पावर के ऊपर पावर तो तीन दूनी छः और गुणे x की पावर चार भागे x की पावर दस बराबर x की पावर p। अब हम क्या करेंगे, गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं तो x की पावर छः प्लस में चार हो जाएगा और भाग करने पर घट जाती है माइनस के दस, x की पावर p हो गया। अब जब बेस बराबर है तो छोड़ सकते हैं, यानी ये हो जाएगा दस माइनस के दस और बराबर के p, तो p बराबर कितना आएगा, जीरो आएगा।
P बराबर जीरो। तो याद रखना यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, जीरो आपका राइट आंसर होगा, जीरो राइट आंसर होगा। लेकिन एक राइट आंसर कब होता है, एक अगर कोई नंबर जैसे मान लिया एक है, एक अगर इसकी पावर जीरो है तो उसका मतलब कितना, एक उत्तर होता है। अगर दो की पावर जीरो है तो उसका मतलब कितना, एक उत्तर होता है। अगर तीन की पावर जीरो तो उसका मतलब कितना, एक उत्तर होता है। यहाँ पर केवल p की वैल्यू पूछा था, p का मान, तो p का मान जीरो आ गया। ठीक है भाई, चलो अगले प्रश्न पे। बात क्लियर हो गई यहाँ तक, वेरी गुड। अगला प्रश्न हो जाएगा छह नंबर, आज का प्रश्न, आज का छह नंबर प्रश्न हो जाएगा। तो भाई आप लोगों ने आज इंग्लिश की क्लास भी देखी होगी, है ना। जिसने इंग्लिश की क्लास नहीं देखी है तो देख सकता है, बिल्कुल बेसिक से इंग्लिश चालू कर दी गई है। ठीक है भाई, तो ज़रूर से ज़रूर क्लास को अटेंड करिएगा। अगला क्वेश्चन हो जाएगा छः नंबर। छः नंबर प्रश्न दोस्तों क्या कह रहा है भाई, तो यह प्रश्न आपका कह रहा उनचास की पावर दो, उनचास की पावर दो और गुणे सात की पावर आठ, सात की पावर आठ, उसके बाद क्या है भाई, भागे तीन सौ तैंतालीस थ्री फोर थ्री, इसकी पावर कितनी है थ्री, इसकी पावर कितनी है थ्री और बराबर सेवन की पावर एक्स, सेवन की पावर एक्स। तो इसी एक्स का मान बताना है, जो सेवन के ऊपर एक्स चढ़ा बैठा है इसी का मान बताना है। सेवन की पावर एक्स है तो एक्स के स्थान पर कौन सा एक नंबर आएगा, कौन सा एक नंबर आएगा वही आपको बताना है। ठीक है भाई, उनचास की पावर दो गुणे सात की पावर आठ भागे तीन सौ तैंतालीस की पावर तीन बराबर के एक्स। अच्छा, एक चीज़ यहाँ पर लॉजिक लग रहा है, एक लॉजिक लग रहा है, कुछ पता है आपको? यहाँ पर आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, दिमाग लगाने की कोई ज़रूरत नहीं भाई। सात की पावर एक्स, और हम अब यहाँ क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पर इन सभी को सात के बेस में तोड़ेंगे, क्योंकि उधर सात है, अगर सात के बेस में नहीं तोड़ेंगे तो बेस तो बराबर हो ही नहीं पाएंगे भाई। लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड के अगर बेस बराबर नहीं कर पाएंगे तो पावरों को कैसे बराबर दिखाएंगे भाई, कॉमन सेंस है ना। अगर बेस नहीं बराबर कर पाएंगे तो हम पावरों को कैसे बराबर दिखा पाएंगे। और क्वेश्चन कह रहा है कि भैया सेवन के रूप में होंगे तभी हम बराबर माने जाएंगे, अदरवाइज हम बराबर नहीं माने जाएंगे। तो हम सेवन के रूप में तोड़ेंगे, यानी उनचास को हम क्या कह सकते हैं, सेवन की पावर टू, सात सता उनचास, और सेवन की पावर टू की पावर टू मल्टीप्लाई सेवन की पावर एट, तो सेवन की power eight divided by three four three को क्या मैं क्या कह सकता हूँ, सात सता उनचास और उनचास और सात चौके अट्ठाईस, यानी कि तीन सौ तैंतालीस, सात की पावर तीन होता है। बहरहाल देख लेते हैं, सात नौ छः नौ छः तिरसठ, नौ चौक छत्तीस, छत्तीस और छत्तीस छः कितना हो गया भाई, सात चौक अट्ठाईस, छः चौंतीस, तीन सौ तैंतालीस हो गया, तीन सौ तैंतालीस, वेरी गुड। तो सात की पावर तीन हो गया और बराबर में सात की पावर एक्स हो गया। क्लियर बात हो गई है। अब उत्तर बता दीजिए भाई साहब, ये आपका आ जाएगा सात की पावर चार, अब सभी बेस बराबर है तो प्लस में ये आठ हो जाएगा और भाग्य में कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, बराबर सात की पावर एक्स हो जाएगा। अब आठ चार बारह और बारह में से तीन जाएगा तो क्या बचेगा, आठ चार बारह में से तीन जाएगा तो नौ बचेगा, बराबर सेवन की पावर एक्स। भाई देखो आठ चार बारह और बारह में से तीन जाएगा तो नौ तीन बारह होता है, यानी एक्स बराबर कितना आ जाएगा, नौ आ जाएगा। Nine is the right answer. नौ आपके प्रश्न का क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। सेवन से सेवन काम खत्म, बा सेवन से सेवन काम खत्म, यानी नौ बराबर एक्स या एक्स बराबर नौ, उसमें कोई दो राय नहीं, चाहे ये कान पकड़िए चाहे वो कान पकड़िए, पकड़े तो भैया कान नहीं हो, कान के स्थान पर नाक तो पकड़े नहीं हो, है ना। चलो अगला प्रश्न, बात क्लियर ना। सेवन नंबर, प्रश्न संख्या सात। भाई जिनको वीडियो अगर पसंद आ रही है तो लाइक ठोकते जाएंगे, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या सात कह रहा है मैं पाँच की पावर माइनस तीन हूँ और गुणे पच्चीस की पावर एक बटे दो, पच्चीस की पावर एक बटे दो। चलिए सॉल्व कीजिए इसको, इसको सॉल्व कीजिए भाई, जल्दी से आंसर बताने की कोशिश करना, ठीक है ना, जल्दी से आंसर बताने की कोशिश करना। पाँच की पावर माइनस तीन गुणे एक सौ पच्चीस की पावर एक बटे में दो, इसको सॉल्व करने की जल्दी से कोशिश करिए, क्या आ जाएगा आपका उत्तर। बिल्कुल नॉर्मल सा प्रश्न है, बिल्कुल नॉर्मल सा। भाई पाँच की पावर तीन ऋणात्मक है, धनात्मक बनाने के लिए एक बटे पाँच की पावर तीन और गुणे ये हो जाएगा पाँच की पावर दो, पाँच पंजे पच्चीस की पावर एक बटे में दो। बात क्लियर। अब देखो एक बटे पाँच की पावर तीन, पाँच पंजे पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, यानी पाँच की पावर तीन का मतलब एक सौ पच्चीस और गुणे यह दो से दो काम खत्म, पाँच की पावर एक पाँच हो गया, पाँच से काटेंगे तो पाँच दूनी दस, पाँच पंजे पच्चीस, तो उत्तर आपका क्या आ जाएगा एक बटे में पच्चीस, एक बटे में पच्चीस आपके प्रश्न का सही उत्तर, एक बटे पच्चीस आपके प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अब ये सब तो आपको बहुत ही आसान प्रश्न लग रहे होंगे, है ना, हो है गए ये सब आसान हो गए हैं। मैथ कोई ज़्यादा टफ थोड़ी नहीं होती, मैथ इजी ही होती है। मैथ में आपको ज़्यादा कुछ रटने की ज़रूरत नहीं होती है, मैथ डिपेंड करती है आपके प्रैक्टिस के ऊपर, जितना प्रैक्टिस करोगे उतना मैथ आएगी, ठीक है भाई, ओके।
अगला प्रश्न आठ नंबर, यहाँ तक की बात क्लियर है ना? देखिए क्वेश्चन नंबर आठ, बिल्कुल छोटा सा प्रश्न है। रूट आठ, रूट आठ की पावर एक बटे में तीन, पावर कितनी है? एक बटे में तीन। इस प्रश्न को लगाओ, इस प्रश्न को लगाओ, रूट आठ की पावर एक बटे में तीन, इस प्रश्न को लगाओ भाई, जल्दी से बताओ आंसर क्या आएगा, जल्दी से बताओ आंसर क्या आएगा, ठीक है ना भाई। देखिए वीडियो अगर पसंद आ रही तो भाई लाइक करते जाना, शेयर भी करते जाना और चैनल को भी सब्सक्राइब अवश्य करते जाना। चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करना। और यहाँ पर जो देखिए लाइक शेयर तो करने की आपकी ये तो आपको हो सकता है करने में प्रॉब्लम हो रही, फिर अगर आप पढ़ना चाहते हैं डेली तो लाइक भी मत करिए, कोई दिक्कत नहीं, शेयर भी मत करिए, लेकिन चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। हो सकता है टाइम टू टाइम आपको नोटिफिकेशन ना मिलता हो तो इसके लिए आप चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाकी लाइक शेयर जब भी आपका दिल करे तब लाइक करना, शेयर करना, अदरवाइज़ आप पढ़ लीजिए बस, ठीक है ना। चलो इस प्रश्न का जवाब भाई बहुत से साथी दे रहे हैं, क्या आएगा आंसर? देखो भाई यहाँ पर मैं क्या कह सकता हूँ, रूट का मतलब क्या होता है, आठ की पावर एक बटे में दो, रूट हटाया आठ की पावर एक बटे में दो, इसकी पावर एक बटे में तीन, पावर के ऊपर होल पावर, पावरों का मल्टीप्लाई आठ बटे एक बटे में दो और गुणे एक बटे में तीन, यही तो, तो बराबर आठ की पावर एक एक कम एक बटे छः, आठ की पावर छः आपके प्रश्न का सही जवाब। जितने भी साथियों का आ रहा था एट की पावर वन बाई सिक्स, वो बिल्कुल सही खेल गए हैं, वह बिल्कुल सही खेल गए हैं, आठ की पावर एक बटे छः। सेकंड लास्ट क्वेश्चन आज की क्लास का, सेकंड लास्ट क्वेश्चन नंबर नौ। ये देखो भाई, ये कह रहा है दो की पावर माइनस दो, दो की पावर माइनस का दो, चलिए भाई साहब, प्लस माइनस तीन प्लस माइनस तीन की पावर दो, इसका मान बताओ, इसका मान बताओ। देखिए कल से हम जो चालू करेंगे, हमारा जो सेकंड चैप्टर है वो है वर्ग वर्गमूल, वर्ग वर्गमूल, घन घनमूल, घन घनमूल। ये दो चैप्टर, ये जो है बढ़िया चैप्टर है, सेकंड चैप्टर, दूसरा चैप्टर है और बढ़िया चैप्टर है। इस चैप्टर को हम बहुत अच्छे से समझेंगे। कल इस पे टोटल आपकी तकरीबन एक घंटे का बेसिक लेक्चर होगा, पूरा एक घंटे का पूरा आपका बेसिक लेक्चर होगा। इसी लेक्चर पे डिपेंड करेगा कि आप सब कुछ सीख गए हो। अगर यह लेक्चर आपने सीख लिया भाई साहब, तो इस चैप्टर में आप ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं होगा, कितना भी टफ क्वेश्चन आपसे बना दिया जाए इस चैप्टर का, आप धाए से उसको लगा दोगे, तुरंत का तुरंत लगा दोगे। बस आपको करना काम एक ही है, कल कितने बजे, आठ बजे, ठीक है ना, आठ बजे आपको इस क्लास को अटेंड करना। एक घंटे की तकरीबन क्लास होगी, एक घंटे से कम भी हो सकती है, ज़्यादा भी हो सकती है। वैसे एक ही क्लास में बेसिक पूरा ख़त्म करने की कोशिश की जाएगी और बेसिक ही बहुत इंपॉर्टेंट है। इस प्रश्न को लगा रहे थे भाई, चलो दो की पावर माइनस दो, पावर निगेटिव है, पॉजिटिव बनाएंगे तो एक बटे दो की पावर दो प्लस माइनस तीन और माइनस तीन, तीन त्रिक का कितना होता है भाई। एक बात बताओ, यहाँ पर हम इसको यह कह सकते हैं माइनस तीन और गुणे माइनस तीन। भाई समझाने के लिए बता रहा हूँ, चाहता तो मैं सीधे यहाँ पर लिख देता। तो इसका मतलब तीन त्रिक का नौ, यानी प्लस का नौ हो जाएगा, होगा ना, क्योंकि माइनस माइनस का गुणा प्लस में नौ, और ये आपका आ जाएगा एक बटे में चार, एक बटे में चार और प्लस का क्या आ जाएगा नौ, तो नौ दो छत्तीस, एक सैंतीस बटे चार आपके प्रश्न का जवाब। Thirty seven divided by four आपके प्रश्न का जवाब है। अगर इसको आप मिश्र भिन्न में तोड़ रहे हो तो नौ चौके चार, नौ ये छत्तीस, एक बटे चार, नौ चौके छत्तीस, एक नौ सही, एक बटे चार भी सही है और सैंतीस बटे चार भी सही है, दोनों उत्तर आपके राइट हैं। अगला प्रश्न आज का बिल्कुल लास्ट क्वेश्चन, लास्ट प्रश्न देखते हैं क्या है। प्रश्न संख्या दस, ये क्वेश्चन नंबर दस, ये भाई है पैंतालीस की पावर एक्स, सॉरी पंद्रह, पंद्रह की पावर एक्स बराबर है दो सौ पच्चीस की पावर पंद्रह, दो सौ पच्चीस की पावर पंद्रह। इसमें बताओ एक्स की वैल्यू, एक्स की वैल्यू बताओ, एक्स की वैल्यू, एक्स की वैल्यू बताइए भाई कितनी हो जाएगी। देखिए छः बजे आपकी इंग्लिश की जो क्लास है वो छः बजे चलेगी, छः बजे आपकी इंग्लिश की क्लास चलेगी और आज क्लास चली भी है छः बजे इंग्लिश की, जिसमें पहला टॉपिक आपको पढ़ाया गया है सेंटेंस। पहला टॉपिक आपको सेंटेंस पढ़ाया गया, ठीक है ना, सेंटेंस। और सेंटेंस आपको पूरा बेसिक से पढ़ाया गया है। तो आप देखिए थर्ड सेमेस्टर में क्या था कि सिंप्लेक्स और कंपाउंड सेंटेंस नहीं था, लेकिन यहाँ पर है, तो वो हम लोग सीखने चले जाएंगे, सेंटेंस एकदम जड़ से ख़त्म कर देंगे, ठीक है ना। बस आप लोग बने रहना।
छः से साढ़े छः तक आप इंग्लिश पढ़िए, फिर डेढ़ घंटे का रेस्ट लीजिए, फिर आठ बजे मैथ अटेंड करिए। देखो बेस बराबर करेंगे तो पंद्रह की पावर एक्स हो जाएगी और बराबर ये 225 15 का होता है स्क्वायर, 15 की पावर दो और इसकी होल स्क्वायर पंद्रह, तो ये आ जाएगा आपका x बराबर पंद्रह दूना तीस, आपके प्रश्न का जवाब x बराबर तीस, क्योंकि भाई पंद्रह का स्क्वायर 225 होता है। अगर आप पंद्रह मल्टीप्लाई पंद्रह करोगे, पाँच पंजे पच्चीस, पाँच एक कम पाँच, एक कम पाँच दस, दस दो बारह हो गया, हासिल एक, एक एक कम एक, एक दो, दो सौ पच्चीस, तो दो सौ पच्चीस को हम पंद्रह की पावर दो और पंद्रह दूना तीस, बेस से बेस कैंसिल, एक्स की पावर तीस आ गया, एक्स की पावर तीस। तो वीडियो दोस्तों अगर पसंद आई है तो वीडियो करना है लाइक, शेयर भी कर सकते हो और चैनल को तो आप डेफिनेटली सब्सक्राइब कर ही लीजिए, ठीक है ना, नोटिफिकेशन मिलता रहे। मिलेंगे दोस्तों कल आपसे एक नए टॉपिक के साथ, नए चैप्टर के साथ। कल की क्लास लेना बिल्कुल भी मत भूलना, बेसिक बताऊंगा, पूरा सेकंड चैप्टर का निचोड़ कल ही खत्म हो जाएगा, फिर तो हमें क्वेश्चन ही करने हैं। देखिए क्वेश्चन आपको सब लोग बता सकते हैं, क्वेश्चन आपको सब करा सकते हैं, लेकिन आपको बेसिक सीखना है दोस्तों, आपको बेसिक सीखना है, क्योंकि हमको रट्टा नहीं मारना है, हमको समझना है, क्योंकि आने वाले भविष्य में हम भी टीचर बने, हम भी पढ़ाएंगे, तो हम वो सब चीज़ें ऑलरेडी पहले से हमें पता होनी चाहिए। क्या आप मैथ में एक प्रश्न याद कर सकते हो? क्या ये प्रश्न आप याद कर सकते थे? मान लिया आपने याद भी कर लिया कि 15 की पावर x बराबर 225 की पावर 15 में आंसर x बराबर 30 आ रहा था, लेकिन अभी यूनिट चेंज कर दे तब क्या करोगे? तब भी क्या आंसर 30 ही लिख के आओगे? नहीं, आपको बेसिक सीखना है। आप बेसिक सीख गए तो मैथ सीख जाओगे, ठीक है भाई। तो ओके, चलिए सभी साथी रखेंगे अपना ख्याल, मिलेंगे तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम।